हम डिजिटल क्रांती की दहलीज पर खड़े हैं टेक्नॉलजी लोगों, समुधायों, व्यवसायों देश और दुनिया को पूरी तरह से बदल रही है मुबाइल फोन, कम्प्यूटर और इंटरनेट से हमारी बाचीत, काम करने के तरीके, रहने के डंग और जानकारी साजा करने की ग्षमता में काफी बदलाव आया है हम डिजिटल इंडिया के माचम से आईटी के धरातल पर यूनिटी का मंत्र को साकार करना चाहता है लेकिन इस प्रगती के बावजूद, ग्रामीन भारत में लाखों लोग अभी भी इस डिजिटल यूग का हिस्सा नहीं बन पाए है प्रकाश पेशे से एक पेंटर है, पर डिजिटल प्रिंटिंग तक्नीक के बचैसे वो लगभग बिरोजगार हो गए इसी दोरी को कम करने के लिए सरकार ने डिजिटल साक्षरता मिशन यानि अन्डेलम दिशा की शुर्बात की है इस मिशन का लक्षे यह सुनिश्चित करना है कि हर घर से कम से कम एक व्यक्ति को कम्प्यूटर साक्षर बनाया जाए डिजिटल इंडिया के माध्यम से आज़ देश तरक्की कर रहा है हर वर्गों में हर समाज में प्धार मंत्री चाहते हैं कि हर हिंदुस्तानी की हथेली में मुबाइल फोन में देश के शाषन का की सूचना होनी चाहिए और मेरा कहना है डिजिटल इंडिया गरीबों के लिए अधिक है ताकि वो विकास की नई संभावनाय तलाश करें इसके लिए डिजिटल साक्षर बहुत जरूरी है रोजमर्रा की जिन्दगी में डिजिटल टेक्नोलिजी के सही इस्तेमाल की जानकारी होना ही डिजिटल साक्षर ताक्यू प्लब्धी है भारत विविदिताओं का देश है जिस कारण एंडियलम दिशा कि उद देशों को प्राप्त करने के लिए कई चुनोतियों का सामना करना पड़ता है अक्सर दिव्यांग लोग कहीं पीछे छूट जाते हैं लेकिन 36 कर में एक विएली ने दिव्यांग छात्रों को प्रिशिक्षित करने की एक महतुपून पहल की है है कि ज़तों पहली वहां गया ईस्कूल पे तो ना वो मेरी भासा समझ सक रहा थे ना मैं उनको संजाब आ तो हमने request क्या मैम से तो मैम ने हमार एक educator के साब से हम जो भासा बोलते थे, हम अपने तक्कीं की computer की भासा बोलते थे, वह sign language में convert करके madam उनको translate करती थी, और धीरे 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 बच्चे उसको समझने लग गया है और हमको class लइने में बहुत मजाने लगा। पहले जब मैं गाउं में जाता था तो बहुत लोग बोलते थे कि हम उसे नहीं होगा इतना दूर कैसे जाएंगे देहाद के लोग हैं जाने की विरस्ता नहीं है तो हमने उनलों को कन्विंस किया कि आप लोग आईये सारकार में बहुत अच्छी स्कीम दिया है फ्री में सिख अपनों को कोई शुल्क नहीं देना है तो बहुत मुश्किल करने के बाद एक बार दो अरते वहां से आई महिलाएं तो उन लोग जब सीख के यहां से गई तो लोग को बहुत अच्छा लगा और वो खुद अपने से अपने गाउं के लोगों को लेकर आई यहां पर जब स हिम्मत हुआ अंदर से एंडीलम दिशा की अंतरगत प्रशिक्षित होकर आज बैजन्ती देवी स्वेम एक वी अले हैं अपने क्षेत्र की महिलाओं को डिजिटल भारत का हिस्सा बनाने में उनका सराहनीय योगदान है कम्प्यूटर हम तो सीखे हैं हमको तो भारोसा हुआ ही लेकिन हमको से ज़्यादा तो हमको लगा कि पूरी गाउं के भारोसा हुआ कि आज कल के जूग में मतलब कम्प्यूटर सीखना बहुत जरूरी है NDLM दिशा ने सरकारी योजनाओं के काम करने के तरीकों में भी क्रांतिकारी परिवर्तन किये हैं महिला सेल्फ एल्प ग्रूप, आंगनवारी और आशाकारे करताओं को कम्प्यूटर में प्रिशिक्षन दिया जा रहा है इससे उनहें टाटा संग्रह करने में आसानी हो रही है और इस वज़े से सरकार को जमीनी स्तर पर सरकारी सिवाओं को बेहतर करने की योजना बनाने में मदद मिल रही है NDLM दिशाक खाद्य एवं नागरिक आपूर्ती विभा के सदस्यों को भी प्रिशिक्षित कर रही है ताकि वो राशन के दुकानों को बेहतर तरीके से चला पाए आज मैं राशन दुकान में आउनलाइन से काम कर रही हूँ सीखने के लिए कोई हुम्रे नहीं होती जब मैं 60 साल की हूँ और कंप्यूटर सीख चुकी हूँ वैसे कोई भी होई सीख सकते है VLE अब रार वोरा दिव्यांग होने के बावजूद अपने सीख सी पर लोगों को कम्प्यूटर प्रिशिक्षन देते हैं घर घर जाकर उन्होंने NDLM दिशा के बारे में जागरुकता फैलाई लोगों को प्रिशिक्षन के लिए सीख सी आना पड़ता है ऐसे में घुमन्तु समुदायों के पास क्या विकल्प है दिशा ने सीएसी को उनके दरवाजे तक पहुचाया है VLE सने लता राजस्थान के बंजारों को उनके शिविरों में जाकर प्रिशिक्षित करती है तेलंगाना का कोली गाउं NDLM दिशा की सबसे बड़ी उपलब्धी है VLE निवलकर गजानन ने इस गाउं को 100% डिजिटल साक्षर बनाया है तो NDLM आने से पहले गाउं में डिजिटल लिटरेसी के बारे में परिजिटल डिवाइस के बाए में फिर एक प्ष astronomy के ने किली दिवाएस के बारे इसके बारे में समझ में अधिए TP playing.com ंधिटलें वोगों काउर फेतिश करें के मिने क्या कर है PC2 people मार्ट मोर्न यूजिश कर रहे है, वाट्साप यूजज कर रहे है, और व गाऊ में सेटब भी लगाया है थोड़े बच्चों के लिए वाँ पर आनलाइं सर्शेश भी उपें कर रहे है, थोड़े बात। बाइंकिंग काम कर है, चोटे चोटे चोटे. गाव के लिए एक WhatsApp ग्रूप में क्रेट किया, डिजिटल आकोली बोलके, वो ग्रूप में क्या हो रहा है, उसका जो समस्या है, वो समस्या फोटो खीच के वो ग्रूप में लगा दे रहे हैं, उसमें सरपांच और अहरा था टीप आपिसर लोगों भी है, तो क्या हो रहा है, वोटो निकालने से समस्या तो समस्या फूरा है, दूसरा दीन ने तुसरा दिन वार्सफ में आजसा समस्या क्लियर हो जा रहे हुआ गावर्मेंण के तरप से, सरपांच के और सो सबके ओर से. कोली गाव वाले एंडियलम ट्रेणिंग लेने के बाद एक घर में एक आदमी एक आदमी ट्रेणिंग लेने के बाद पूरा 160 आउजस में 160 मेंबर साथ 100% डिजिटल लिटरेशी हुआ अकोली के तरह और दो तिन गाव माईने ले लिए मानगाडा है और जैनत है और गुडा है गिम्मा है और चार पाज गाव लिए उसे भी 100% डिजिटल लिटरेशी बना ले के लिए आम प्राइ कर रहे हुआ एंडियलम दिशासे पींटर प्रकाश को असंख्य अवसर मिले दिन से मैं किस्टमर तो का बेज देता हूँ 2014 में अपनी शुर्वात के बाद से एंडियलम दिशा में एक करोड से जादा लोगों ने अपने नाम दर्ज कराए हैं 85 लाग से जादा लोगों को प्रशिक्षित किया गया है और लगभग 45 लाख लोगों को प्रमानित किया गया है प्रशिक्षित चात्रों को मानिता प्राप्ट एजंसियों जैसे NILAT, NIOS, HKCL, ICT, ACT और NISBAT के द्वारा प्रमानित भी किया जाता है अपने मिशन को दोर दरास के इलाकों तक पहुँचाने के लिए NDLM दिशा कई अन्य संगठनों का सहयोग भी ले रही है जिन में प्रमुक है Nescom Foundation, Intel, Danik Bhaskar, HP अगले तीन वर्षों में 6 करोर लोगों को प्रशिक्षित करने का लक्षे निर्धारित किया गया है इतना ही नहीं NDLM दिशा के मध्यम से बेहतर भविश्य और रोजकार के अफसर भी बढ़ रहे हैं पर सबसे महत्तुपून बदलाव है लोगों में एक नई उमीद उमीद अपने सपनों को उड़ान देने की